हेलो गाइस, वेलकम बैक. आज की इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है और आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं is am are के बारे में। आज हम is am are के सभी यूज के बारे में सीखेंगे एक ही वीडियो में। जी हाँ, एक ही वीडियो में आज हम is am are का जो यूज़ है, किस तरह से हम इंग्लिश ग्रामर में कहाँ पे किस तरह से यूज़ किया जाता है, आज इस वीडियो में पूरा क्लियर होने वाला है। आज से पहले आपने कभी इस तरह से नहीं पढ़ा होगा is am are को, तो वीडियो में अंत तक ज़रूर बने रहें। जो लास्ट वाला जो हम ट्रिक आपको बताएंगे वो काफ़ी इम्पोर्टेंट होने वाला है, तो वीडियो में अंत तक आप ज़रूर बने रहें। तो चलिए वीडियो को शुरू करने से पहले आप इस चार्ट को देख लीजिए कि इज के साथ किसका यूज करेंगे, एम के साथ किसका यूज करेंगे, आर के साथ किसका यूज करेंगे। तो आप चार्ट देख लीजिए, इसको नोट भी कर लीजिएगा अपने कॉपी में, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। जैसे कि आई के साथ हम एम का यूज करेंगे, ही, she, name, it के साथ हम इज़ का यूज़ करेंगे, यू, वी और दे के साथ हम आर का यूज़ करेंगे। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले हम बढ़ते हैं अपनी पहली ट्रिक की तरफ। सबसे पहली ट्रिक है is am are के साथ अगर नाउन लग के आ रहा है तो उसका अर्थ होगा है, हूँ, हो, होता है, होती है। इसमें सबसे पहले is plus noun को देख लेते हैं। Is plus noun का मतलब होगा है, यानी इज किसी के नाउन के साथ अगर आ रहा है तो उसका अर्थ होगा है या होता है या होती है। चलिए कुछ एग्जाम्पल से अच्छे से समझते हैं। वह एक अध्यापक है, रानी एक डॉक्टर है, चीनी मीठी होती है। यहाँ पे देखिए वह एक अध्यापक है, यहाँ पे कौन सी आवाज़ आ रही है, है की, ये वाली आवाज़ आ रही है, है, तो हमने यहाँ पे है लिखा है। तो इसका हम इंग्लिश बनाएंगे तो क्या कहेंगे, he plus is a teacher, he is a teacher, यानी is plus noun, is plus noun, he is a teacher. Rani एक डॉक्टर है, तो Rani plus is a teacher, doctor. Rani एक डॉक्टर है तो रानी प्लस इज प्लस, रानी एक डॉक्टर है तो Rani plus is a doctor, यानी रानी एक डॉक्टर है, एक नाउन के साथ इज लग के आ रहा है। इस कंडीशन में हम हमारा जो अर्थ है क्या निकल के आ रहा है हिंदी में, है। रानी एक डॉक्टर है तो रानी इज़ अ डॉक्टर। चीनी मीठी होती है, शुगर इज़ स्वीट, चीनी मीठी होती है, शुगर इज़ स्वीट. ऐसे इस तरह से हम बहुत सारे सेंटेंस बोल सकते हैं। आम खट्टा होता है, मीठा होता है, दही खट्टी होती है, मिर्ची जो है तीखी होती है। इस तरह से हम बहुत सारे सेंटेंस बना सकते हैं। Am plus noun, am plus noun यानी एम के साथ नाउन के साथ एम आएगा तो उसका अर्थ होगा हूँ।
जैसे कि मैं अध्यापक हूँ, मैं डॉक्टर हूँ, मैं हैदर हूँ, ठीक है। आप भी इस तरह से कहते हैं ना कि मैं ये हूँ, वो हूँ, ठीक है, क्रिकेटर हूँ, टीचर हूँ, प्रोफेसर हूँ, ठीक है, इंजीनियर हूँ, जो कुछ भी हम क्या कहते हैं हूँ, उसका अर्थ क्या होता है हिंदी में अंत में क्या निकलता है हूँ। तो उसके साथ उसके लिए हम क्या यूज़ करते हैं, I am, ये I am, O I am ऐसे करके यूज़ करते हैं। तो जैसे I am a teacher, I am a teacher, am plus noun है तो इसलिए यहाँ पे अर्थ हो रहा है हूँ। I am a doctor, मैं एक डॉक्टर हूँ। I am Haider, मैं हैदर हूँ। आर प्लस नाउन का अर्थ होगा हैं। वे किसान हैं, तुम खिलाड़ी हो, ठीक है, हैं या हो, ठीक है, हैं या हो। आप ईमानदार हैं या आप ईमानदार हो। तो वे किसान हैं, they are farmer, are plus noun. वे किसान हैं, they are farmer. You are player, you are honest, तुम ईमानदार हो या आप ईमानदार हो या वे लोग ईमानदार हो, ठीक है। You are player, तुम खिलाड़ी हो, आप ईमानदार हैं या आप ईमानदार हो। You are honest, are plus noun, are plus noun, are plus noun, इसका अर्थ हो रहा है या हो। रूल नंबर टू है is am are plus verb की फर्स्ट फॉर्म के साथ I N G अगर लग कर आएगा तो उसका अर्थ होगा हिंदी में रहा है, रही है, रहा हूँ, रहे हो। पहले देखते हैं इसके साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में I N G लग कर आएगा तो क्या अर्थ होगा, अर्थ होगा रहा है, रही है। जैसे सीता खेल रही है, सीता क्या कर रही है, खेल रही है। वह नाच रहा है, सीता इज प्लेइंग, वह नाच रहा है, ही इज डांसिंग. अब यहाँ पे प्ले क्या है, एक वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, उसमें क्या लगा हुआ है, I N G, तो अर्थ क्या निकल रहा है, रहा है, रही है। यहाँ पे डांस क्या है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, उसमें क्या लगा हुआ है, I N G, तो इसका अर्थ निकल रहा है रहा है, रही। वहीं अगर एम के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में I N G लग कर आएगा तो उसका अर्थ होगा रहा हूँ, रहा हूँ। एम प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में I N G लग कर आएगा तो क्या होगा अर्थ, रहा हूँ। जैसे मैं खेल रहा हूँ, मैं नाच रहा हूँ, मैं पढ़ा रहा हूँ, मैं पढ़ रहा हूँ, मैं खा रहा हूँ, ठीक है, मैं सो रहा हूँ, मैं जा रहा हूँ। जैसे मैं खेल रहा हूँ, आई मैं एम प्लेइंग, मैं खेल रहा हूँ, I am, M के साथ ये प्लस वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म में I N G लग कर आए तो I am playing. एम के साथ वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म में I N G लग कर आए तो I am dancing. एम के साथ वर्ब में की फ़र्स्ट फॉर्म में वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म में I N G लग कर आया तो I am teaching. ठीक है, जैसे I am playing, I am teaching, I am dancing, I am reading, I am eating, I am running, I am sleeping. इस तरह से बहुत सारे सेंटेंस आप बोल सकते हैं। अगर are plus V one plus I N G हो तो इसका अर्थ होगा रहे हो, रहे हैं। तो चलिए एग्जाम्पल देखते हैं। वे लोग जा रहे हैं, तुम नाच रहे हो, आप पढ़ रहे हो। ठीक है, तो इसका इंग्लिश क्या होगा? वे लोग जा रहे हैं, दे आर गोइंग. गो क्या है? वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है। ये जो गो है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, इसमें I N G को जोड़ा गया है और इससे पहले आर आ रहा है, यानी आर प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में I N G. ठीक है, तो they are going, you are dancing, you are reading, you are sleeping, तुम सो रहे हो, तुम भाग रहे हो, you are running, तुम हंस रहे हो, you are laughing. इस तरह से आप हज़ारों सेंटेंस बना सकते हैं। ठीक है, ट्रिक नंबर तीन है, अगर is am are के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म लग कर आए तो उसका अर्थ क्या होगा? हुआ है, हुई है, हुए हैं। तो सबसे पहले देखते हैं is plus verb की थर्ड फॉर्म। अगर इज़ के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म लग जाए तो उसका अर्थ क्या होगा? हुआ है या हुई है। जैसे कलम टूटी हुई है, कलम टूटी हुई है तो पेन is broken. Broken क्या है? वर्ब की थर्ड फॉर्म है। कुत्ता सोया हुआ है, dog is slept. Dog is slept, sleep की थर्ड फॉर्म क्या है? स्लेप्ट। अगर वही एम प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म हो, एम के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म अगर लग के आए तो उसका अर्थ होगा हुआ है या गया है। यानी जैसे मुझे बताया गया है या मैं, मुझे बताया गया है या मैं सताया हुआ हूँ, ठीक है, या मुझे सताया गया है। तो जैसे यहाँ पे I am informed, I am am plus verb की थर्ड फॉर्म, ये वर्ब की क्या है? वर्ब की थर्ड फॉर्म है। I am informed, मुझे बताया हुआ है या मुझे बताया गया है। आर प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म अगर लग कर आए आर के साथ तो क्या होगा उसका अर्थ? हुए हैं, हिंदी में हुए हो। जैसे तुम्हारे कपड़े धुले हुए हैं, योर क्लोथ्स आर वाश्ड. अब यहाँ पे क्या है? आर प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म, ये क्या है? आर है, ये आर है, ये प्लस है और ये वाश्ड, यानी वर्ब की ये क्या है?
थर्ड फॉर्म है, वी थ्री है। तो योर क्लोथ्स आर वाश्ड. इस तरह से हम बहुत सारे सेंटेंस बना सकते हैं। ट्रिक नंबर चार है is am are plus being plus verb की थर्ड फॉर्म। अगर is am are में से कोई एक हो, उसके साथ बीइंग लगा हो, उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म हो, तो इसका अर्थ होगा जा रहा है, रही है, यानी जा रही है, जा रहे हैं, जा रहा हूँ, यानी वो जाने वाला जा नहीं, जैसे कि उसके साथ कुछ किया जा रहा है। जैसे यहाँ पे उसे पीटा जा रहा है, उसे पीटा जा रहा है। राम को हिंदी पढ़ाया जा रहा है, उसे क्रिकेट सिखाया जा रहा है, ठीक है, मुझे समझाया जा रहा है। तो यहाँ पे हम सिर्फ इज़ और प्लस बीइंग वर्ब की थर्ड फॉर्म कर रहे हैं, इसलिए सिर्फ एक व्यक्ति के बारे में बात करेंगे। उसे पीटा जा रहा है, राम को हिंदी पढ़ाया जा रहा है, उसे पीटा जा रहा है, तो he is being beaten, verb की थर्ड फॉर्म बीइंग और is, he is being beaten. Ram is being taught, Ram is being taught, Ram को पढ़ाया जा रहा है। अगर एम प्लस बीइंग हो और उसके साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म लग कर आए तो उसका अर्थ होगा रहा है, जा रहा है, जा रहा हूँ। जैसे मुझे परेशान किया जा रहा है, या मैं सताया जा रहा हूँ, ठीक है, या मैं पढ़ाया जा रहा हूँ, या मुझे पढ़ाया जा रहा है। तो एक एग्जांपल देखिए, मुझे परेशान किया जा रहा है, मुझे परेशान किया जा रहा है, तो इसका इंग्लिश होगा I am being tortured. अगर are plus being plus verb की थर्ड फॉर्म हो तो उसका अर्थ होगा जा रहा है, जा रहे हैं या जा रहे हो, ठीक है। जैसे आपको पढ़ाया जा रहा है, ठीक है, आपको सताया जा रहा है, आपको पढ़ाया जा रहा है, तो आपके लिए you are being taught. Are plus being यानी are plus being plus verb की थर्ड फॉर्म, तो टॉट क्या है, वर्ब की थर्ड फॉर्म है, यू आर बीइंग टॉट। चलिए देखते हैं आज की आखिरी ट्रिक क्या है, जो कि काफ़ी मज़ेदार होने वाली है। जैसे is am are plus to plus verb की फर्स्ट फॉर्म अगर, तो उसका अर्थ होगा वाला है, वाली है, वाले हैं, वाले हो, वाला हूँ। सबसे पहले देखते हैं इज के साथ टू हो और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म हो तो किस तरह से यूज करेंगे और उसका अर्थ क्या होगा, वाला है या वाली है होगा। जैसे वह जाने वाला है, वह क्या है, जाने वाला है। सीता पढ़ने वाली है, सीता क्या है, पढ़ने वाली है। राम खेलने वाला है, राम खेलने वाला है। वह जाने वाला है, he is to go, is Is plus to plus to और वर्ब की first form go. He is go, he is to go. Sita is to read, Ram is to play. अगर एम के साथ टू और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लग क्या है तो उसका हिंदी में अर्थ होगा वाला हूँ, वाला हूँ, जैसे मैं आने वाला हूँ, मैं जाने वाला हूँ, मैं सोने वाला हूँ, मैं पढ़ने वाला हूँ, मैं खेलने वाला हूँ, यानी कोई काम है जिसको मैं अभी करने वाला हूँ, ठीक है। जैसे I am to come, am plus to plus verb की फर्स्ट फॉर्म, एम हो गया ये और ये हो गया प्लस टू और ये हो गया प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, तो am to come, I am to come, मैं आने वाला हूँ। मैं खाने वाला हूँ तो I am to eat. अगर are plus to plus verb की वी वन यानी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आए तो उसका अर्थ होगा वाले हो, वाले हैं, यानी आप जाने वाले हो, तुम आने वाले हो, तुम पढ़ने वाले हो, तुम खेलने वाले हो, तुम सोने वाले हो। तो जैसे कुछ एग्जाम्पल है, वे जाने वाले हैं या वे लोग जाने वाले हैं या वे सब जाने वाले हैं, तो वे जाने वाले हैं, वे कहाँ हो जाएगा दे, और are to go, they are to go, यानी यहाँ पे देखिए आर प्लस टू वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, तो आर ये हो गया, ये प्लस टू हो गया और ये वर्ब की, ये जो है वर्ब की क्या हो गई, फर्स्ट फॉर्म हो गई। They are to go, वे जाने वाले हैं। तो इस ट्रिक को फॉलो करके आप is am are का यूज काफ़ी अच्छे तरीके से कर सकते हैं और आप अपनी इंग्लिश ग्रामर को अच्छे से इम्प्रूव भी कर सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, टेक केयर, बाय बाय।